हेलो मेरी यूट्यूब फैमिलीज़ तो कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे पालक और मटर की बिल्कुल ही नई रेसिपी, जिसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए चलते हैं बनाने की ओर। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने पालक ले लिया है, उसको अच्छे से पहले ही धो लेंगे और धो के पानी उसका सुखा लेंगे। ये देखिए बिल्कुल फ्रेश लग रहा है ना पालक, क्योंकि इसके पानी को मैंने सुखा लिया था पहले ही धुल के, उसके बाद मैंने कट किया। कभी भी कट करने के बाद आप पालक को ना धुलें, उसमें बहुत पानी रह जाता है। और मटर भी छील लिया है, छील के धुल लिया है मैंने। ये फ्रेश मटर है, वो जो छिमी वाला होता है ना वो। तो जितना पालक लिया है उतना ही मटर लिया है। 200 ग्राम के करीब पालक है और 200 ग्राम के करीब ही हरी मटर भी है। तो सबसे पहले गैस को चढ़ाएँगे और कढ़ाई को गर्म होने देंगे। गर्म होते ही डालेंगे उसमें सरसों का तेल, और तेल के गर्म होते ही डालेंगे जीरा। जीरा चटकते ही डालेंगे हमने बारीक काट के जो लहसुन की कलियाँ को रखा था वो थोड़ा सा उसमें से बचा लेंगे लास्ट के तड़के के लिए। और हमारा लहसुन जैसे ही थोड़ा सा पक जाए उसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ अदरक, आप तो बारीक काट के भी डाल सकते हैं। और उसको थोड़ा सा करछी की मदद से उसको चला लेंगे। और उसके बाद डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च आपके लिए ऑप्शनल है, अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा भी बढ़ा सकते हैं और ना पसंद हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और उसको थोड़ा सा करछी से चला लेंगे, यानी कि दो चार सेकंड उसको भी फ्राई कर लेंगे। और उसके बाद डालेंगे प्याज। तीन मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने अच्छे से मतलब लंबे स्लाइसों में कट कर लिया था और उसको थोड़ा सा भून लेंगे। और थोड़ा भूनने के बाद डालेंगे उसमें बेसन, लगभग एक चम्मच के करीब, बड़ा चम्मच से एक चम्मच डाला है मैंने। और जब भूनते हुए इस तरह से वो बेसन अच्छे से भुन जाएगा ना, तो उसमें डालेंगे हम टमाटर। और टमाटर के डालने के बाद भी हम उसको अच्छे से फ्राई करेंगे। और जैसे ही टमाटर थोड़ा सा पक जाए उसमें डालें डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल पाउडर, आधा चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। और इन सबको डाल के फिर से हम अच्छे से चला लेंगे। और मसाला हमारा जले नहीं इसलिए डालेंगे इसमें चार से पाँच चम्मच पानी। और पानी को डालने के बाद भी हम ना मसाले को अच्छे से चला लेंगे। और हमारा टमाटर सॉफ्ट क्यों नहीं हो रहा, फिर मुझे याद आया कि हम तो इसमें नमक ही भूल रहे हैं। फिर मैंने डाला इसमें नमक लगभग एक चम्मच के करीब। और नमक डालने के बाद जैसे ही मैंने इसको भुना देखा कि टमाटर फटाक से सॉफ्ट हो गए। और टमाटर के सॉफ्ट होते ही डालेंगे इसमें हम मटर। और मटर को भी एक से डेढ़ मिनट ना अच्छे से भून लेंगे। और हाँ, अगर आप टमाटर के तुरंत बाद नमक डालते हैं ना तो टमाटर बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। टमाटर डालते ही आप नमक डालें, हम थोड़ा सा लेट हो गए। तो अच्छे से जब इसको भून लेंगे एक डेढ़ मिनट मीडियम फ्लेम पे, तो फिर इसको ढक्कन से ना कवर कर देंगे। और कवर करके ही हमको 90% जो ये मटर है ना इसको पका लेना है। सिर्फ 10% ही ये पालक के साथ पकेगा। तो इस तरह से मैंने ना दो से तीन बार लगभग इसको कवर किया, हटाया, चलाया ताकि मसाला जो है ना हमारा नीचे लगे ना और मटर जो है ना वो बिल्कुल अच्छी तरह से भुन जाए। तो ये देखिए इस तरह से बिल्कुल अच्छे से जो है ना हमारा मसाला भी सॉफ्ट हो गया। देखिए ऑयल रिलीज़ कर रहा है और ये देखिए मटर हमारा ना नाइन्टी परसेंट पक चुका है, अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अभी डालेंगे हम इसमें कटे हुए पालक। पालक अभी आपको बहुत ज़्यादा लग रहा है, लेकिन जब ये भुनेगा ना, जब ये मतलब पानी रिलीज़ करेगा, वाटर रिलीज़ करेगा, पानी छोड़ेगा, तो ये देखना इसकी क्वांटिटी बहुत कम हो जाएगी। तो इस तरह से इसको अच्छे से चला लेंगे और ये देखिए क्वांटिटी कम हो गई ना। फिर इसी वक्त डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक पालक के अनुसार। पालक खुद ब खुद नमकीन होता है तो उसमें कम ही नमक डालें। अगर आपने पहले ही ज़्यादा नमक डाल दिया था तो अभी नमक ना डालें। और ये देखिए कितनी कलरफुल हमारी जो है ना ये मटर और पालक कितनी अच्छी बन के तैयार हो रही है। तो इस वक्त डालेंगे हम इसमें गर्म पानी। पानी आप गर्म ही डालें, ठंडा ना डालें। और लगभग 200 सौ एम एल के करीब मैंने इसमें पानी डाला है। और पानी डालने के बाद ना हम इसको अच्छे से पकाएंगे लगभग 10 मिनट। लो टू मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट पकाएंगे ताकि हमारा जो पालक है ना वो अच्छे से पक जाए। और फिर निकाल लेंगे पकने के बाद सर्विंग बॉल में, जिसमें आप निकालना चाहते हो। और फिर एक लेंगे कढ़ाई या बर्तन जिससे आप तड़का मारते हो, तो उसमें डालेंगे थोड़ा सा घी, लगभग आधे चम्मच के करीब। उसमें डालेंगे हम थोड़ा सा जीरा, और जीरा चटक जाए वैसे ही डालेंगे हम उसमें जो लहसुन हमने बचा के रखे थे ना वो लहसुन। और फिर डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। और उसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे और थोड़ा सा डालेंगे एक चुटकी हींग। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और फिर उसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ताकि कलर अच्छा आए। पूरी तरह से ये तड़का ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें चाहे तो ना डालें, ऐसे भी बहुत अच्छा स्वाद आता है। लेकिन ये तड़का डालने के बाद स्वाद में और चार चांद लग जाता है। तो ये देखिए हमारी जो मटर पालक है ना वो बनके तैयार है। तो आप भी ट्राई करें इस सर्दी और खाएं और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा टेस्ट। तो बहुत अच्छा हुआ था, हमने भी खाया, आप भी इंजॉय करें। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के।